Hello guys, welcome back to my YouTube channel Cross to Hurdle. और दोस्तों आपका स्वागत है एक फ्रेश न्यू वीडियो में, जिसमें हम अपना पेपर डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। जो आपका पेपर हुआ था JULY 2017 में NIELIT SCIENTIST-B की पोस्ट के लिए, तो इससे रिलेटेड हमने अपने चैनल पे चार वीडियोस डिस्कस कर लिए हैं। आज हम बात करेंगे जो आपका नेक्स्ट पार्ट है, पांचवा पार्ट, जिसमें कोई क्वेश्चन बचे हुए टेक्निकल, वो सारे डिस्कस किए जाएंगे। तो चलिए ये स्टार्ट करते हैं। अब देख सकते हैं जो का पहला क्वेश्चन पूछा गया था वो आपका पूछा गया था नेटवर्क सिस्टम से। आपके पास एक फंक्शन दिया हुआ था which is represented by F T, and F T की जो वैल्यू उन्होंने दे रखी थी, F T is equal to Laplace inverse of three S plus one S cube plus four S square plus K minus three into S. और आपसे क्या पूछा गया कि what is the value of K, जो आपका के वेरिएबल यूज किया गया है इसकी वैल्यू पूछी गई थी। फॉर आपके पास एक कंडीशन दे रही थी if limit x tend to infinity F T is equal to one. तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है इसको करने के कई तरीके हैं। जो सबसे ईजिएस्ट तरीका वो मैं आपको बता रहा हूँ कि जो इस तरीके के कोई भी क्वेश्चन है जिसमें आपको टी टेन टू इन्फिनिटी या टी टेन टू ज़ीरो के लिए वैल्यूज़ पूछी जाती हैं, that means अगर आपकी वैल्यू पूछी जा रही है for variable T extend to infinity के लिए, that means आपकी जो फाइनल वैल्यू थ्योरम से रिलेटेड क्वेश्चन है when T is equal T tends to zero के लिए पूछी जाती है, that means वो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है इनिशियल वैल्यू के लिए। तो क्वेश्चन में जो आपको कंडीशन दी गई थी वो दी गई थी आपकी टी टेंस टू या फिर एक्स टेन टू इन्फिनिटिव के लिए, that means आपकी जो वैल्यू है वो फाइनल वैल्यू थ्योरम जो क्वेश्चन आपको फाइनल वैल्यू थ्योरम से पूछा गया है। तो फाइनल वैल्यू थ्योरम में क्या करना है कि आपको एक, एक टी डोमेन में क्वेश्चन आपको या तो दिया रहेगा या तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में। हम बात करेंगे इसमें फ्रीक्वेंसी डोमेन में, जैसे आपको जो फंक्शन है एफ टी दिया गया है उसका लाप्लास ट्रांसफॉर्म जो है that is F S is represented by three S plus one S cube plus four S square plus K minus three into S. इसको हम क्या करेंगे कि जो नीचे आप देख पा रहे होंगे इसमें आप एस कॉमन ले लेंगे और आपका जो फंक्शन बन जाएगा that is F S is equal to three S plus one upon S into S square plus four S plus K minus three. ठीक है, अब बात हो गई है। अब फाइनल वैल्यू जो थियरम होती है इसके अकॉर्डिंग जो आपका एस डोमेन और टाइम डोमेन की वैल्यू जो होती है वो दोनों एक दूसरे में आपस में इस तरीके से रिलेट होती है। That means limit T tends to infinity F T is equal to limit S into F S और S is S tend to zero के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे आपको फाइनल वैल्यू थ्योरम पूछी गई थी, तो आपको जो सारा फंक्शन दिया हुआ है इसमें एट एस इंटू, ठीक है, एस इंटू क्या करना आपको एस इंटू एफ एस करने के बाद जो आपकी फंक्शन जो आपको मिलेगा, आपको ये जो नीचे वाले एस की टर्म्स है वो आपकी कैंसिल आउट हो जाएगी। उसके बाद आपको जो सारा फंक्शन मिल जाएगा उसमें आपको एस की वैल्यू ज़ीरो पुट कर देनी है और वहाँ से आपको के की वैल्यू मिल जाएगी that is one upon K minus three is equal to one. ये वन आपका कहाँ से आया, क्योंकि आपको क्वेश्चन में दिया हुआ था limit x tend to infinity F T is equal to one, वहाँ से आपको वैल्यू वन मिल गई। और यहाँ से आपको जो आपका वेरिएबल रिक्वायर्ड है क्वेश्चन में that is K is equal to four, और आपको जो आपका आंसर मिल जाएगा इस क्वेश्चन के लिए that is the the value of the variable K is equal to four. Option D will be the right answer for this question. ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
अगला क्वेश्चन भी आपको नेटवर्क सिस्टम से ही पूछा गया था। आपके पास एक नेटवर्क दिया हुआ था जिसमें आपको क्या एक दो रेजिस्टेंसेज लगे हुए थे इक्वल अमाउंट्स के, जिनकी वैल्यूज क्वेश्चन में दे रखी है फोर ओम की, और साथ ही साथ आपके पास एक इंडक्टर दिया हुआ था जिसकी वैल्यू इन्होंने दे रखी थी वन हेनरी, और आपसे पूछा क्या गया था what is what the value of I one T. I one T आपकी ये जो ब्रांच है इसके अक्रॉस आपकी करंट पूछी गई थी for T greater than zero के लिए। For T greater than zero के लिए दैट मीन्स आपका जो स्विच है वो आपकी टी इज इक्वल टू जीरो पे क्लोज हो जा रही है, तो इसकी वैल्यू पूछी गई थी आई वन की व्हेन स्विच इज क्लोज्ड। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन आपको दिया हुआ है ये आर एल सर्किट से ट्रांजिएंट से क्वेश्चन पूछा गया था। तो आर एल सर्किट्स के लिए जो आपकी करंट होती है सर्किट्स में that is represented by I one T for T greater than zero के लिए उसकी जो वैल्यू होती है that is I T is equal to V by R minus V by R E to the power minus R by L into T. जो आपकी पहला वी बाई आर है ये आपकी that means V by R आपको पता ही है कि करंट का जो रिलेशन होता है वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस होता है। तो यहाँ से आपको जो वी बाई आर पहली वैल्यू है वो आपकी हो जाएगी फाइनल करंट जो सर्किट में फ्लो करेगी, एंड द सेकंड जो वैल्यू आपकी वी बाई आर की होगी वो आपकी डिफरेंस हो जाएगा जो आपकी फाइनल करंट अब माइनस इनिशियल करंट। तो इसको अब ये आपको सारी वैल्यूज़ क्वेश्चन में दे रखी हैं, आप सिंपली इसको फाइंड आउट कर लेंगे और आपकी जो रिक्वायर्ड करंट है सर्किट में आपको मिल जाएगी that is I T is equal to two point five minus one point two five into E to the power minus two two T, और आपको जो आपकी आंसर हो जाएगा that is option B will be the right answer for this question. ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन काफ़ी इजी क्वेश्चन था डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स से कि which of the following terms are equivalent. आपके पास ऑप्शन दिए गए हुए थे वन टू थ्री फोर, जिसमें आपके डिफरेंट डिफरेंट बुलियन एक्सप्रेशन दिए हुए थे और आपसे पूछा गया था कि इन दोनों में कौन कौन से जो आपके टर्म्स हैं वो दोनों इक्विवेलेंट हैं। तो आप देख पा रहे होंगे जो आपका ऑप्शन ए और ऑप्शन बी फोर में दे रखे हैं ये दोनों आपस में सिमिलर हैं। That means A XOR B XOR C is equivalent to A XNOR B XNOR C, और साथ ही साथ इसी तरीके से जो आपके दूसरे दूसरा ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है ये दोनों आपस में इक्विवेलेंट है। तो आपका ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, option A will be the right answer, that means one equivalent to four and two equivalent to three. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे सिग्नल सिस्टम से, आपके पास एक फोरियर ट्रांसफॉर्म पूछा गया था एक, और जो आपका डबल साइडेड सिग्नल दिया हुआ था वो आपका एक एक्सपोनेंशियली सिग्नल था that is E to the power minus one by two mod T. और इसका जो आपका काफ़ी इजी क्वेश्चन है फोरियर ट्रांसफॉर्म की प्रॉपर्टी से ही क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर आपके पास डबल साइडेड एक्सपोनेंशियल फंक्शन है e to the power minus one by two into mod T, तो उसका जो आपका फोरियर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा that is four upon one four upon one plus four omega square. Option D will be the right answer for this question. ठीक है, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कम्युनिकेशन सिस्टम से पूछा गया था कि communication channel with A W G N. ठीक है, आपको वाइट गॉसियन नॉइस चैनल दिया हुआ था which is operating at a signal to noise ratio, जिसकी वैल्यू उन्होंने दे रखी थी S N R is much greater than one. साथ ही साथ जो बैंडविड्थ थी that is represented by B and the capacity is C one. आपसे पूछा गया था if the S N R is double keeping bandwidth constant, तो अगर आपका क्वेश्चन पे क्या पूछा गया है कि अगर आपको एस एन आर की वैल्यू डबल कर दी जा रही है, साथ ही साथ आपको जो बैंडविड्थ है वो कांस्टेंट रखी जा रही है, then what is the resulting capacity C two is given by. तो आपकी जो सी टू की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी approximately is equal to C two is equal to C one plus C B. C one that means आपकी जो पहली, जब आपका signal to noise ratio much greater than one था उस कंडीशन में जो आपकी चैनल कैपेसिटी थी और साथ ही साथ जो आपकी बैंडविड्थ थी, इन दोनों का समेशन हो जाएगा, जो आपकी नई आपकी कैपेसिटी बनेगी जब आपका एस एन आर डबल कर दिया जा रहा है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा for this question, option B will be the right answer. चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कंट्रोल सिस्टम से। आपके पास एक एसिम्प्टोटिक बोडे मैग्नीट्यूड प्लॉट दिया हुआ था और आपसे क्या पूछा गया, what is the system transfer function. तो सिस्टम ट्रांसफर फंक्शन पूछा गया था। सबसे पहले आपको यहाँ पे एक, एक चीज़ नोटिस करनी, जो आपकी फ्रीक्वेंसी वाली लाइन है इस पर आप देख पा रहे होंगे एक फ्रीक्वेंसी है zero point one and the second one is omega is equal to ten. Omega omega is equal to zero point one पे आप देख रहे हैं कि आपका ग्राफ जो है स्लोप आपका ऊपर जा रहा है, that means आपका यहाँ पे एक ज़ीरो प्रेजेंट है और, और आपका omega is equal to ten पे आपका ग्राफ ड्रेस्टिकली डाउन होते हो रहा है, या फिर आप कह सकते हैं कि लेवल पे आ रहा है। तो that means यहाँ पे आपके पोल्स एग्जिस्ट करेंगे। तो इसके अकॉर्डिंग जो आपका आंसर हो जाएगा that is option A will be the right answer. जो आपका ट्रांसफर फंक्शन हो जाएगा that is ten S plus one upon zero point one S plus one, option A will be the right answer for this question. चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ था कि पूछा क्या गया था कि the open loop DC gain पूछा गया था of a unity negative feedback system, और साथ ही साथ क्वेश्चन में आपको क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन दिया हुआ था। ठीक है, ये भी क्वेश्चन काफ़ी कई बार एग्जामों में रिपीट हुआ है। तो सबसे पहले आपको अगर आपके पास कोई क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन दिया हुआ है तो इससे आपको क्या करना, सबसे पहले अगर आपको डीसी गेन पूछा जा रहा है ओपन लूप का, तो सबसे पहले आपको open loop transfer function find out कर लेना है। और ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन की वैल्यू आप देख सकते हैं कि S plus four upon S square plus seven S plus thirteen minus जो आपकी न्यूमरेटर में टर्म्स थी minus S minus minus four, और यहाँ से आपको आपका ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन मिल जाएगा that is S plus four upon S square plus six S plus nine. अब बात करेंगे क्वेश्चन में जो डाटा पूछा गया था that is open loop DC gain. Open loop DC gain find out करने का सिंपल सा जो तरीका है वो है आपको open loop transfer function find out करने के बाद जो आपका ट्रांसफर फंक्शन आपको मिलेगा उसमें आपको एस की वैल्यू जीरो पुट कर देनी है, तो आपको ऑटोमेटिकली जो आपका ओपन लूप डीसी गेन है वो मिल जाएगा। और इसमें जब हम S is equal to zero put करेंगे तो आपको आपका डीसी गेन मिल जाएगा, उसकी वैल्यू मिल जाएगी that is four by nine. Option B will be the right answer for this question.
तो दोस्तों आज के लेसन में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। बाकी अगर आपको किसी भी तरीके के क्वेश्चन में किसी भी तरीके का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ मैं UNACADEMY पे भी क्लासेस लेता हूँ, तो आप स्क्रीन पे आपको लिंक दिख रहा होगा UNACADEMY की प्रोफाइल का, साथ ही साथ उसको आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा लिंक, आपको वहाँ जाके आप मुझे UNACADEMY फॉलो कर सकते हैं, मेरे कोर्सेज रिकमेंड कर सकते हैं। और आपको आज की वीडियो अगर पसंद आई हो, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि अगली कोई भी वीडियो चैनल पे अपलोड की जाए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।